नमस्कार दोस्तों, आप सभी का science mahal चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आप सब कैसे हैं कमेंट में बताएं। आज हम समझने वाले हैं कि मूल रोम क्या होता है, तो चलिए आज हम समझ लेते हैं कि मूल रोम होता क्या है। और हाँ दोस्तों, इसी तरह के video देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं कि मूल रोम क्या होता है। पौधे जड़ों द्वारा जल तथा खनिज लवण अवशोषित करते हैं। जड़ में बहुत अधिक बाल जैसी महीन संरचना होती है जिसे मूल रोम कहते हैं। ये जड़ के सतह की क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। मूल रोम मृदा कणों के बीच उपस्थित जल को अवशोषित करते हैं। जल और खनिज लवण जड़ से ऊपर नली जैसी संरचना से ऊपर की ओर जाती है। और हाँ दोस्तों, पाइप जैसी संरचना है होती है जिन्हें वाहिकाएं कहते हैं। ये जल तथा खनिज को जड़ से पत्तियों तक ले जाती हैं। और हाँ, पौधों में जल तथा पदार्थों का परिवहन जिस ऊतक से होता है उसे संवहन ऊतक कहते हैं। समझे? समझ में आया या नहीं, या कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही था। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए pappu guru की ओर से बाय बाय, टेक केयर।